नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम ताश के पत्ते के बारे में बात करेंगे। ऐसा कहा जाता है कि ताश में कार्ड के डेक पर प्रत्येक सूट मध्य युग में अर्थव्यवस्था के चार प्रमुख स्तंभों का प्रतिनिधित्व करते हैं। दिल चर्च का प्रतिनिधित्व करते हैं, हुकुम सेना का प्रतिनिधित्व करते हैं, क्लब कृषि का प्रतिनिधित्व करते हैं और हीरे व्यापारी वर्ग का प्रतिनिधित्व। कहा जाता है कि ताश के पत्तों के डेक में प्रत्येक चेहरा पत्तों में इतिहास के एक महान व्यक्ति का वर्णन करता है। हुकुम का राजा डेविड, जो इसराइल का राजा था, दिल का राजा शारेमेन, जो फ्रांस का राजा था और पहला पवित्र रोमन सम्राट, जो सात सौ सैंतालीस से 814 ईस्वी तक रहा। हीरो का राजा जूलियस सीजर, क्लबों के राजा महान सिकंदर, अलेक्जेंडर the great जो मैसेडोनिया के राजा था, जिन्होंने एक विशाल क्षेत्र पर विजय प्राप्त की और तीन सौ छप्पन से तीन दो तीन बीसी तक जीवित रहे। हुकुम की रानी पैलेस, दिल की रानी जूडिथ, हीरे की रानी रेचल, क्लबों की रानी आगन, हुकुम के गुलाम ओगिया the Dan, होगर डांस के जो शारेमेन का एक शूरवीर था, दिलों के गुलाम ला हायर, जो चार्ल्स सात के दरबार के सदस्य थे, हीरो के गुलाम हेक्टर, क्लबों के गुलाम उडास मैकबियस या लांसलॉट। दिलों के राजा को कभी कभी सुसाइड किंग कहा जाता है क्योंकि उनके सिर के पीछे जो तलवार होती है, उसकी कल्पना खुद को सिर में छुरा घोंपने के लिए की जाती है। दिलों का राजा बिना मूंछों वाला एकमात्र राजा है। बावन कार्ड एक वर्ष में बावन सप्ताह का प्रतिनिधित्व करते हैं। चार सूट चार मौसमों का प्रतिनिधित्व करते हैं। प्रत्येक सूट में तेरह कार्ड प्रत्येक सीजन में तेरह सप्ताह का प्रतिनिधित्व करते हैं। बारह रॉयल्स गुलाम बेगम बादशाह के जोड़ों जो बारह महीनों का प्रतिनिधित्व करते हैं। दो लाल और दो काले जोड़े चार अलग अलग संक्रांति का प्रतिनिधित्व करते हैं। चार सूट और जोड़े चार प्राकृतिक तत्वों का भी प्रतिनिधित्व करते हैं। दिल पानी का, क्लब आग का, हीरा पृथ्वी का, हुकुम वायु का।
Thank you for watching our video. कृपया अधिक दिलचस्प वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank.